नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे YouTube India Updates में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको democracy के विषय में कुछ बताने जा रहे हैं। democracy में इसका हिंदी रूपांतर है प्रजातंत्र। democracy का अर्थ होता है जन, democracy का अर्थ होता है जनता का, जनता के द्वारा बनाया हुआ शासन है। 1947 में हमारा संविधान लागू हुआ था, तब देश में ये निश्चय, निश्चित हुआ था कि हमारे संविधान की सबसे बड़ी विशेषता होगी लोक democracy मतलब प्रजातंत्र राज। हर व्यक्ति को अपनी स्वेच्छा स्वेच्छा से जीने का अधिकार होगा, अपनी तरह से वो जी सकेगा, अपनी भावनाओं को व्यक्त कर सकेगा, अपने रहन सहन के तरीके अपने बनाए रखेगा। ये हमारे संविधान की विशेष विशेष विशेषता है। democracy इस अब्राहम लिंकन ने इसकी एक मुख्य परिभाषा दी है, democracy is the government of the people, for the people and by the people. प्रजातंत्र जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए बनाया हुआ शासन है। हैं, यदि हर व्यक्ति को अपनी स्वेच्छा से जीने का अधिकार है। democracy लोकतंत्र का संकल्पात्मक परिवार स्वच्छता अधिकार एवं समानता और स्वतंत्रता देने का अधिकार है। हर व्यक्ति अपनी स्वेच्छा से जी सकता है, अपनी भावनाओं को व्यक्त कर सकता है, समाज में बराबर से अपनी कल्चर को मना सकता है। ना हिंदू, ना मुसलमान, ना सिख, ना ईसाई, जो जैसे चाहे जी सकता है। हिंदू अपनी तरीके से जी सकता है, मुस्लिम अपनी तरीके से जी सकता है, सिख अपने, किसी के अंदर भेदभाव की भावना नहीं होगी, सब लोग एकजुट होके भाई भाई कहलाएँगे। ये हमारे संविधान की विशेषताएँ हैं। इसकी इसका हम आपको एक संक्षिप्त में छोटा सा सारांश समझाने जा रहे हैं। समानताएं, असमानताएं और विभाजन। सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति कैसे हुई? नंबर वन आता है लोकतंत्र में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के बीच प्रतिद्वंद्विता का माहौल होता है। इस प्रतिद्वंद्विता के कारण कोई भी समाज फूट का शिकार बन सकता है। रा, राजनीतिक दल समाज और मौजूद विभाजनों के हिसाब से राजनीतिक होड़ करने लगे तो इससे सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में बदल सकता है और ऐसे देश विखंड देश में विखंडन की तरफ जा रहा है। श्रेष्ठ परिस्थितियों तो तो ये समाज में किसी किस्म का विभाजन ना हो। अगर किसी देश में सामाजिक विभाजन है तो उसे राजनीतिक अभिव्यक्ति ही नहीं होने देना चाहिए। किसी देश में सामाजिक विभिन्नताओं पर जोर देने की बात तो हमेशा ख़त्म मानकर नहीं चलना चाहिए। ये एक स्वस्थ राजनीतिक लक्षण भी हो सकता है। राजनीतिक में विभिन्न तरह की सामाजिक विभाजनों की अभिव्यक्ति ऐसे विभाजनों के बीच पैदा करने का काम करती है। अब आता है हमारा एक प्रश्न उठता है कि सामाजिक अंतर और कब कैसे और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप ले लेते हैं। अगर सामाजिक अंतर रखा जाएगा तो उसमें विभाजन होना एक स्वाभाविक विषय है। यदि हमको समाज को एकजुट होकर मिलना है और चलना है तो हमें चाहिए कि इसमें कोई विभाजन ना करें और कोई भी चीज़ है, कोई भी पार्टी है, चाहे वो जनता पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, मिल के अपने समाज की गतिविधियों को जानें और अच्छी तरह से समझें। इस, इसी से हमारा, इसी तरीके से हमारे समाज में एकता बनी रहेगी। सामाजिक विभाजन से किसी तरह की राजनीतिक प्रभावित करते हैं तो भी उदाहरण भी दिए जा सकते हैं। अगर हम किसी भी प्रकार से उनको विभाजित करेंगे तो हमारा जो समाज है वो विक्षिप्त हो जाएगा, बिखर जाएगा। इसलिए हम ये चाहते हैं, प्रत्येक व्यक्ति का ये परम कर्तव्य है कि वो अपने भाई, भाइयों को, चाहे वो समा, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो किसी भी धर्म या जाति का हो, उसे एक होके जीना है और अपने हिसाब से भी जीना है। ये नहीं कि अगर हम हिंदू हैं तो हम मोहम्मडनों को उनके, उनकी पूजा पाठ के तरीके वो वो माने। हम पूजा पाठ करते हैं, पूजा वो अगर मोहम्मडन हैं तो वो अपने इस्लाम को मानते हैं, मगर हर व्यक्ति अपने हिसाब से जी रहा है। सिर्फ कहना ये है कि सबसे बड़ी लोकतंत्र की विशेषता, प्रजातंत्र की विशेषता ये मानी जाती है कि वो एकजुट होके अपने हिसाब से अपनी सामाजिक प्रक्रियाओं को जाने और आराम से जिए। प्रजातंत्र जनता का ही शासन है। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा यूट्यूब पर यूट्यूब वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल इंडिया अपडेट को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।